Telecom regulatory authority of India ने सभी दूरसंचार कंपनियों से प्रीपेड यूजर्स के मोबाइल रिचार्ज कराने की प्रवृत्ति और तौर तरीकों की जानकारी मांगी है। बताया जा रहा है कि भारती Airtel, reliance jio और Vodafone Idea समेत सभी कंपनियों से 24 घंटे के भीतर Lockdown की अवधि के दौरान का आंकड़ा देने के लिए कहा गया है। बता दें कि सरकारी कंपनी BSNL और MTNL को भी ये आंकड़े देने के लिए कहा गया है। इनके मिलने के बाद TRAI Lockdown की अवधि 3 मई तक बढ़ाए जाने की स्थिति में प्रीपेड ग्राहकों को दिए जाने वाले लाभ पर अंतिम निर्णय बताएगी। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को राष्ट्र के नाम संबोधन में Lockdown को 19 दिन बढ़ा दिया। इससे पहले लगाई गई 21 दिन की पाबंदी 14 अप्रैल को समाप्त होने वाली थी। इस दौरान दूरसंचार कंपनियों ने जरूरतमंद प्रीपेड ग्राहकों की वैधता अवधि बढ़ाने और अतिरिक्त टॉकटाइम देने वाले लाभ दिए थे। सूत्रों ने बताया कि TRAI ने कंपनियों से ये लाभ उठाने वाले ग्राहकों की संख्या से जुड़ी जानकारी भी मांगी है। साथ ही उनके बारे में भी बताने को कहा है जो Lockdown के दौरान रिचार्ज नहीं करा सकते। हालांकि दूरसंचार उद्योग ने TRAI के सभी प्रीपेड ग्राहकों की वैधता बढ़ाने और 10 रुपये का टॉकटाइम देने के सुझाव को खारिज कर दिया था। Cellular operator association of India का कहना है कि सार्वजनिक रोक के दौरान कम आय वाले लोगों को आपस में जोड़े रखने के लिए दूरसंचार कंपनियां 600 करोड़ रुपए का लाभ पहले ही दे चुकी हैं। सभी प्रीपेड ग्राहकों को इस तरह का लाभ देना कंपनी के बस की बात नहीं है। इसके लिए सरकार चाहे तो सब्सिडी दे सकती है। आपको बता दें, Vodafone Idea ने कम आय वाले प्रीपेड ग्राहकों को पहले 17 अप्रैल तक वैधता बढ़ाने और 10 रुपये का टॉक टाइम देने की घोषणा की थी। भारती Airtel ने भी अपने 8 करोड़ जरूरतमंद प्रीपेड ग्राहकों को 17 अप्रैल तक वैधता बरकरार रखने और 10 रुपये का टॉक टाइम देने की घोषणा की थी। तो वहीं reliance jio ने अपने Jio फोन के ग्राहकों को 100 मिनट मुफ्त टॉक टाइम और 100 मुफ्त SMS दिए थे। साथ ही उनकी वैधता 17 अप्रैल तक बढ़ा दी गई थी। Navodaya Times के लिए नैना शर्मा की रिपोर्ट।